नमस्कार, sanskriti PCS के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है प्राची मिश्रा। देखते हैं आज कौन-कौन से बिंदु हैं जिन पर बात करनी है। बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु हैं। आज हम जानेंगे चक्रवात के बारे में, एक रामायण जहाज के बारे में, वैश्विक यूनिकॉर्न रैंकिंग 2023 आई है इसके बारे में चर्चा करेंगे हम थोड़ी सी, और अंत में हम बात करेंगे अपेक्स शिखर सम्मेलन के बारे में। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। हमारा आज का टॉपिक क्या है देखते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम चक्रवात मिधिली की। यह चक्रवात कहाँ पर आया है, चक्रवात फॉर्मेशन यानी कैसे फॉर्म होते हैं, चक्रवात के लिए कौन-कौन सी स्थितियां जो होती हैं वो उत्तरदायी होती हैं, इनके बारे में बात करेंगे। और अंत में हम बात करेंगे कि चक्रवात का नामकरण किस प्रकार से किया जाता है। तो इस स्ट्रक्चर के साथ हम इसको आज डिस्कस करने वाले हैं। अब सबसे पहले यह देख लेते हैं कि चक्रवात यह कहाँ पर आया था। तो ये जो चक्रवात उत्पन्न हुआ है ये आपका उत्पन्न हुआ है उत्तर पश्चिम की बंगाल की खाड़ी में। आपको पता हो ये, ये है भारत का कोस्टल एरिया, ये हमारा हो जाता है ईस्टर्न घाट, ईस्टर्न घाट, ठीक है। ये हो जाता है हमारा वेस्टर्न घाट, वेस्टर्न घाट। मोस्टली जो आपको चक्रवात देखने को मिलेंगे वो सबसे ज्यादा कहाँ पर आते हैं, हमारे ईस्टर्न घाट में आते हैं, बे ऑफ बंगाल में आते हैं, और बहुत ही कम ऐसे हैं जो चक्रवात आ, आपके उत्पन्न होते हैं कहाँ से, वेस्टर्न घाट पे। ये है आपका बे ऑफ बंगाल का एरिया और ये अरब सागर का एरिया। तो बहुत कम चक्रवात होते हैं जो अरब सागर से उत्पन्न होते हैं, वरना मोस्टली चक्रवात जो भारत में आपको देखने को मिलेंगे वो ईस्टर्न घाट, बे ऑफ बंगाल से देखने को मिलते हैं, ठीक है। अब इसका नामकरण किसके द्वारा किया गया था, चलिए देख लेते हैं। तो इसका नामकरण किया था मालदीव ने, और इससे कौन-कौन से क्षेत्र प्रभावित हो रहे हैं, कौन-कौन से कोस्टल एरिया प्रभावित हो रहे हैं, तो उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम के जो तटीय क्षेत्र हैं वो इससे प्रभावित होने वाले हैं। चलिए अब देख लेते हैं वैसे साइक्लोन क्या होता है, कैसे साइक्लोन यानी कि चक्रवात, चक्र घूर्णन, गोल जो एरिया होता है। चलिए यहाँ पर हम थोड़ा सा समझने का प्रयास करेंगे कि आखिर चक्रवात क्या होता है। चक्र मतलब इस प्रकार से गोल एरिया, और किसका गोल एरिया, हवाओं का। तो ये हवाओं का जो चक्र बन रहा है, चक्र मतलब गोल और वात मतलब होती है हवा, ठीक है। चक्र मतलब क्या होता है ये आपको मैंने बताया कि ये गोल एरिया, और वात, वात मतलब होती है हमारी हवा। तो हवा जो गोल गोल घूम रही है बेसिकली उसको हम चक्रवात एक तरीके से सिंपल लैंग्वेज में कहते हैं। अब ये चक्रवात कैसे उत्पन्न होते हैं, इसकी कंडीशंस क्या है, चलिए इसके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले जो चक्रवात आपके उत्पन्न होते हैं वो हमेशा लार्ज वाटर बॉडीज में उत्पन्न होते हैं। तो इसके लिए कुछ स्थितियां हैं और जब ये स्थितियां बनेंगी तभी चक्रवात आपका उत्पन्न होता है। सबसे पहला क्या है इसके लिए कि लार्ज वाटर बॉडी होनी चाहिए, लार्ज वाटर बॉडी।
इसी में आपके चक्रवात जो होते हैं वो उत्पन्न होते हैं। अब लार्ज वाटर बॉडी में आपका क्या आ जाता है, ओशियंस आ जाते हैं, ओशियन में होंगे, ठीक है, सी आ जाते हैं आपके समुद्र, इसमें होंगे, तो लार्ज वाटर बॉडी होनी चाहिए। दूसरा इसके लिए क्या कंडीशन होनी चाहिए कि आपका जो टेम्परेचर है, यहाँ पे टेम्परेचर की बात की जा रही है, टेम्परेचर कितना होना चाहिए, 27 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा होना चाहिए, तभी आपका चक्रवात उत्पन्न होगा। और तीसरा main important Coriolis force, Coriolis force, ठीक है, कोरियोलिस फोर्स होगा तभी आपका चक्रवात उत्पन्न होगा। तो ये जो तीन चीजें हैं ये इसके लिए उत्तरदायी होती हैं चक्रवात के उत्पन्न होने के लिए। अब बात कर लेते हैं कोरियोलिस फोर्स क्या होता है। तो कोरियोलिस फोर्स एक आभासी फोर्स होता है, ये दिखाई नहीं देता, हम फील करते हैं, एक आभासी फोर्स होता है और यह फोर्स पृथ्वी के घूर्णन के कारण उत्पन्न होता है। पृथ्वी जैसे घूमती है उस कारण ये कोरियोलिस फोर्स आपका उत्पन्न होता है। तो ये तो चीज़ें हो गई कि कंडीशन, किन कंडीशंस पर आपका साइक्लोन आएगा, ये हमने बात कर ली। लार्ज वाटर बॉडीज में हमेशा साइक्लोन आते हैं, आप कभी नहीं देखोगे तालाब में साइक्लोन आ रहा है, ठीक है। टेम्परेचर 27 डिग्री सेल्सियस से ऊपर होना चाहिए। दूसरा, तीसरा हमारा अंत में है कोरियोलिस फोर्स। चलिए अब देख लेते हैं कि ये कैसे फॉर्मेट होता है और इसका प्रोसेस क्या होता है। तो सबसे पहले हम देखेंगे, एक सी लेते हैं, ये समुद्र है, ठीक है, ये समुद्र का सरफेस हो गया बेसिकली आपका, ठीक है, ये समुद्र का सरफेस है बेसिकली, ये क्या है आपका सी। सी यहाँ आसपास आप देखोगे वातावरण होगा, हवा होगी, ठीक है। तो जब टेम्परेचर इंक्रीज होने लगता है, टेम्परेचर जब इंक्रीज होता है तो इसके ऊपर क्या होता है, जो जल होता है वो वाष्प बनकर के ऊपर उठ जाता है। ये जो वाटर है ये वाष्प बनकर क्या होने लगता है, ऊपर उठने लगता है। जब यह ऊपर उठने लगता है तो बीच में एक गैप क्रिएट हो जाता है। एक सेकेंड, जब इसके ऊपर की सतह, समुद्र के ऊपर की सतह जब गर्म होकर के ऊपर वाष्प बनकर के क्या होने लगती है, ऊपर उठने लगती है, तो यहाँ पर क्या होता है, एक गैप क्रिएट हो जाता है। ये गैप आप देख रहे हो, ये बीच में एक गैप क्रिएट हो जाता है इन दोनों के बीच। ये क्या है, ऊपर उठ रही है, गर्म हो गई है, ये गर्म हवा, गर्म की वजह से ये क्या हो रहा है, वाष्प बनकर के ऊपर उठ रहा है। बीच में सी और इसके बीच में क्या है, गैप क्रिएट हो गया। अब इस गैप को फिल करने का काम कौन करता है, जो ठंडी हवा है आसपास एटमॉस्फेरिक में, वो ठंडी हवा अब यहाँ से इस गैप में एंटर करती है। कौन सी हवा होती है ये ये ठंडी हवा होती है जो यहाँ बीच में क्या करती है, इसके गैप को फिल करने का काम करती है। और इस ठंडी हवा के आते ही इस सेंटर पर, यहाँ पर सेंटर में क्या होता है, एक low pressure, low pressure create हो जाता है आपका, लो प्रेशर क्रिएट हो जाता है। ऊपर क्या है, हाई प्रेशर, ठीक है, और यहाँ पे क्या है, सेंटर में लो प्रेशर क्रिएट हो जाता है। इस लो प्रेशर की वजह से क्या होता है, यहाँ पर ये जो ठंड, ये जो ठंडी हवाएं हैं, ये जब इनके कांटेक्ट में आती हैं तो ये भी वाष्पित होकर के ऊपर की तरफ उठने लगती हैं। क्या होती हैं, ये भी वाष्पित होकर के ऊपर की तरफ इस प्रकार से उठने लगती हैं।
तो आप देखोगे कि साइक्लोन का फॉर्मेशन अब यहाँ पर शुरू हो गया है। अब ये प्रोसेस जो है ये कंटिन्यूअस चलता रहता है। अब कैसे, ये ठंडी हवा आई, गर्म होकर के ऊपर उठी और वापस से फिर ठंडी होकर के यहाँ पर नीचे आने लगती है और ये प्रोसेस कंटिन्यू चलता रहता है। ये ठंडी हवा गर्म होकर के ऊपर उठी और वापस से फिर ठंडी होकर के नीचे आने लगती है और ये जो है यही आपका फिर उसके बाद घूर्णन की स्थिति पैदा करता है। अब ये घूर्णन की स्थिति कैसे आती है, ठीक है, तो देखिए एक तो मैंने आपको बताया कि कैसे ये प्रोसेस जो है शुरू होता है। ये घूर्णन की स्थिति जो आपकी उत्पन्न होती है ये उत्पन्न होती है किसके कारण, आपकी लेटेंट हीट के कारण। ठीक है, चलिए सबसे पहले आप देख लेते हैं कि और क्या-क्या चीज़ें हैं जो इसके लिए उत्तरदायी होती हैं। और यहाँ पर एक चीज़ याद रखने वाली है कि ये जो साइक्लोन्स होते हैं ये एंटी क्लॉकवाइज साइक्लोन आपके चलते हैं। ठीक है, तो ये जो साइक्लोन होंगे ये एंटी क्लॉकवाइज साइक्लोन आपके यहाँ पर चलते हैं। तो ये चीज़ मैंने आपको समझाई कि किस प्रकार से ये ऊपर उठता है। अब यहाँ पर जैसे मैंने बताया एक और चीज़ काम करेगी, वो क्या हो जाएगी, कोरियोलिस फोर्स। अब इस कोरियोलिस फोर्स के कारण जब ये ठंडी और गर्म हवा आपस में टकराती हैं तो कोरियोलिस फोर्स के कारण ये अपना जो पथ होता है उसे विचलित हो जाती हैं और ये जो सर्कल टाइप्स है इस तरह से ये ऊपर उठने लगती हैं। ठीक है, ऊपर उठ करके जैसे ही ये ऊपर उठती हैं हवाएं तो ये लैप्स रेट के कारण, यहाँ पर एक लैप्स रेट काम करता है। लैप्स रेट क्या होता है, लैप्स रेट वो होता है जिस पर जब हाइट पर आप जाते हो तो जिस रेट से वो जो पर्सन है या फिर वो जो चीज़ है उसका जो टेम्परेचर है वो किस रेट से कम हो रहा है हाइट पर जाने पर, उसे हम लैप्स रेट कहते हैं। तो लैप लैप्स रेट, क्योंकि जब ये एक भाई हवा है एक स्तर पर पहुंच जाएगी तो उसके बाद इसका तापमान गिरेगा ना, और फिर ये वापस से नीचे आएगी। तो ये जो जब जिस हाइट पर पहुंच करके ये तापमान गिरता है तो लैप्स रेट के कारण ये तापमान वहां से नीचे गिरता है इस हवा का, उसको हम लैप्स रेट कहते हैं। लैप्स रेट का मतलब कि जिस दर से उस वस्तु का या उस बॉडी का तापमान चेंज हो रहा है। ठीक है, फिर वापस आती है तो लेटेंट हीट यहाँ पर एक वर्क करती है। अब लेटेंट हीट क्या होती है, लेटेंट हीट यानी कि जिसके एब्जॉर्ब करने से या रिलीज करने से उस सब्सटेंस का आकार बदल जाए उसको हम लेटेंट हीट कहते हैं। इसके लिए एग्जाम्पल क्या होता है कि जिस मान लीजिए कि जिस हीट पर या जिस कारण से आपका जो पानी है वो वाष्प बन जाए, तो जिस वजह से जिस एनर्जी के कारण वो जो पानी है वो आपका वाष्प बन रहा है उसको हम as a latent heat consider करते हैं। ये आपकी लेटेंट हीट होती है और इसी लेटेंट हीट के कारण ये चक्रवात जो है आपका धीरे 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 Coriolis force and latent heat, ये चक्रवात आपका आगे बढ़ने लगता है एंड then coastal area पे जाकर के ये चक्रवात आपका खत्म हो जाता है। ठीक है, तो ये तो चीज़ रही कि कैसे आपका ये वर्क करता है, क्या क्या चीज़ें होती हैं, किस प्रकार से ये चीज़ें होती हैं। ये जो सेंटर होता है जहाँ पर लो प्रेशर जोन होता है ये पूरी तरह से शांत होता है क्योंकि यहाँ पर हवाएं ऊपर से नीचे एंटर कर रही होती है, यहाँ पर कोई हलचल नहीं होती है। इसको हम आई ऑफ साइक्लोन भी कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं इसको, eye of cyclone, eye of cyclone इसको बेसिकली कहा जाता है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं एक और चीज के बारे में कि ये तो हो गया हमारा इक्वेटर। ठीक है, zero degree, thirty degree, तो ये जो हमारे साइक्लोन्स हैं, ट्रॉपिकल साइक्लोन्स हैं, ये हमारे ज़ीरो डिग्री इक्वेटर से लेकर के थर्टी डिग्री इक्वेटर के मध्य में आते हैं, ठीक है। इक्वेटर पे बेसिकली आपके जो साइक्लोन्स हैं वो नहीं आते हैं। उसका रीज़न क्या है कि यहाँ पर इस प्रकार से उनको जो जो स्थिति होनी चाहिए, जो कंडीशंस होनी चाहिए वो नहीं मिल पाती हैं, इसीलिए यहाँ पर साइक्लोन्स आपके इक्वेटर पर देखने को नहीं मिलेंगे। ऊपर थर्टी डिग्री, नीचे थर्टी डिग्री से यहाँ पर आपके साइक्लोन्स होते हैं, उनको फॉर्मेशन होता है। अब देख लेते हैं हम थोड़ा सा कि इनका नामकरण किस प्रकार से होता है और क्या क्या चीज़ें होती हैं। देखिए, भारत में चक्रवात हिंद महासागर क्षेत्र में उष्णकटिबंधीय चक्रवात आते हैं हमारे यहाँ बेसिकली, और इनको हम यहाँ पर ट्रॉपिकल ट्रॉपिकल साइक्लोन ही कहते हैं। तो प्री मानसून जो अप्रैल से जून में आते हैं और पोस्ट मानसून जो अक्टूबर से दिसंबर में आते हैं, इस दौरान ये बेसिकली जो साइक्लोन्स हैं वो विकसित होते हैं। तो ये वाले साइक्लोन आपके कौन से हो गए, पोस्ट मानसून साइक्लोन है ये जो आपका मिधिली आया है, क्योंकि ये अक्टूबर से दिसंबर के मध्य, यानी कि अभी क्या चल रहा है आपका नवंबर, इस नवंबर सीजन में उत्पन्न हुआ है, ठीक है। मजबूत कोरियोलिस बल होना चाहिए, आर्द्र वायु होनी चाहिए और नम वायु जो नमी होनी चाहिए, लो प्रेशर वायु वो होनी चाहिए, और साथ ही साथ 27 डिग्री सेल्सियस से जो तापमान है वो ऊपर होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको समझा चुकी हूँ क्या क्या है। अब नामकरण के बारे में बात कर लें तो अरब सागर और बंगाल की खाड़ी के जो चक्रवात के प्रभावित देश हैं वो एक बाय एक अल्फाबेटिकल ऑर्डर में उनका क्या करते हैं, नामकरण करते हैं। तो ये जो चक्रवात है इसका नामकरण किसके द्वारा किया गया है, मालदीव के द्वारा इसका जो नामकरण है वो किया गया है। तो वो अपने अल्फाबेटिकल ऑर्डर के अकॉर्डिंग इसका नामकरण करते हैं। तो ये आपको समझ में आ गया चक्रवात के बारे में। I hope क्या क्या चीज़ें हैं, किस प्रकार से वर्क करता है और कैसे ये आगे जाता है, ठीक है। तो पूरा फॉर्मेशन मैंने बताया कैसे फॉर्मेट होता है, क्या क्या चीज़ें होती हैं और क्या क्या चीज़ें इसमें शामिल होती हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं हम रामायण जहाज के बारे में क्या है। तो यह उत्तर प्रदेश के सरयू नदी के किनारे बेसिकली चलाया जा रहा है और ये दो जहाज हैं जो चलाए जा रहे हैं और इनके ऊपर आप देख रहे हो ये क्या लगा हुआ है, सोलर पैनल लगा हुआ है। तो ये सोलर एनर्जी से बेसिकली मूव करेंगे, ठीक है। तो इसीलिए हमारे जानने के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इसके सरफेस पर जो भी कार्य होंगे सोलर एनर्जी की वजह से होंगे और ऊपर सरफेस पर क्या लगा है आपका, सोलर पैनल लगे हुए हैं, ठीक है। यह जहाज बेसिकली क्या करेंगे तो भगवान राम के आ, की जो गाथाएं हैं, उन्होंने किस प्रकार से अपना शासन चलाया, उनसे संबंधित जो भी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उनके बारे में बताएंगे, उनका दर्शन कराएंगे, उनकी चीज़ें आधुनिकता और सामंजस्यपूर्ण मिश्रण का प्रतिनिधित्व करेंगे। तो भगवान राम से संबंधित जो जो अच्छी बातें हैं वो यहाँ पर कंसीडर करी गई हैं, इस जहाज में बताई जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ भगवान राम के जीवन की महत्वपूर्ण घटनाएं होंगी, भगवान राम की विरासत होगी और शैक्षिक एवं सांस्कृतिक मंच के रूप में इसका काम है सेवा करना, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इसके बारे में कि यह कहाँ पे कैसे चल रहा है। तो सरयू नदी के शांत पानी में ये नेविगेशन करेगा, ठीक है। प्रत्येक जहाज में तीस यात्रियों के बैठने की इसमें क्षमता है, तो थर्टी जो यात्री हैं वो इसमें बैठ सकते हैं और बैठ करके क्या है, भगवान राम के जीवन से संबंधित कहानियाँ, उन्होंने किस प्रकार से कब कौन से निर्णय लिए, क्या कार्य किए, तो इनसे संबंधित उनको महत्वपूर्ण बिंदु और उनके जीवन के बारे में पता चलेगा, ठीक है।
पूरी तरह से ये वातानु मतलब वातानुकूलित होगा, यानी कि एसी वगैरह सब इसमें इनबिल्ड है। सौर ऊर्जा द्वारा ये संचालित होना है, यही इसका मेन पॉइंट है और इसीलिए हम इसको पढ़ भी रहे हैं। और टिकाऊ एवं पर्यावरण अनुकूल प्रथाओं पर बढ़ते वैश्विक जोर के अनुरूप है, क्योंकि भारत क्या है, जीरो कार्बन एमिशन के लक्ष्य को पाना चाहता है और इसके लिए वो अपनी नई नई परियोजनाओं में इस प्रकार से चीज़ों को कंपाइल कर रहा है कि वो वैश्विक स्तर में इसका एक उदाहरण जो है वो पेश कर सके। ठीक है, चल आगे बढ़ लेते हैं। देखते हैं अब वैश्विक यूनिकॉर्न रैंकिंग 2023। अभी हाल ही में आपने देखा होगा कि बहुत आ, सारी कुछ कंपनीज हैं जिनको यूनिकॉर्न बनाया गया। उसी क्षेत्र में अभी मैंने आपको बताया था कि यूपी में सबसे ज़्यादा जो यूनिकॉर्न कंपनियां निकल के आई हैं वो उत्तर प्रदेश से निकल के आई हैं। तो ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु है कि जो हम यूनिकॉर्न कंपनीज देख रहे हैं, जो प्रतिनिधित्व कर रही हैं हमारा इंटरनेशनल लेवल पे, उसमें से कई कहाँ से कहाँ से हैं, उत्तर प्रदेश से संबंधित हैं। तो अभी ये जो डेटा आया है इसमें ये बताया गया है कि भारत हमारा तीसरे स्थान पर है यूनिकॉर्न कंपनी से संबंधित जो भारत में बिल्ड हो रही हैं। अब देखते हैं पहले स्थान पे कौन है, तो पहले स्थान पे आपका आ जाता है संयुक्त राज्य अमेरिका और दूसरे स्थान पे आ जाता है आपका चीन। भारत में यदि मैं बात करूं तो 72 यूनिकॉर्न कंपनीज है, इसी के साथ तीसरे स्थान पे है। संयुक्त संयुक्त राज्य अमेरिका में 668 यूनिकॉर्न कंपनीज हैं और वहीं चाइना की यदि बात करूं तो यहाँ पर 172 यूनिकॉर्न कंपनीज हैं। ठीक है, तो ये तो बात हो गई कंपनीज की। आगे देख लेते हैं आप क्या स्थिति है भारत की इसमें और किस प्रकार से भारत इसमें अग्रसर हो रहा है। तो इन यूनिकॉर्न का जो संचयी मूल्यांकन किया गया है that is 195.75 billion dollar है। ठीक है, दुनिया भर में यूनिकॉर्न कंपनियों के कुल मूल्यांकन में 5% का जो महत्वपूर्ण योगदान है वो कौन दे रहा है, भारत दे रहा है। और इसी के साथ बायजू नेतृत्व कर रही है भारत की ओर से, क्योंकि वो सिर्फ नेशनल, सिर्फ भारत में नहीं है, इंटरनेशनल कंपनी है। ठीक है, फीफा को स्पॉन्सर किया है उसने। तो भारतीय जो बायजूस है वो भारत की तरफ से उसका प्रतिनिधित्व कर रही है। साथ ही साथ वैश्विक मंच पर छाप छोड़ने वाली पहली भारतीय कंपनी है ये, इस जिसने 11.50 बिलियन डॉलर के साथ उल्लेखनीय मूल्यांकन के साथ 36वां स्थान प्राप्त किया है। जो भी कंपनीज हैं उनमें तो वे 36वें प्लेस पर आ रही है। ठीक है, अब देखते हैं नेक्स्ट न्यूज़, ये क्या है, एपेक शिखर सम्मेलन के बारे में है, इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग जिसको हम कहते हैं एपेक, या शिखर सम्मेलन 2023 14 से 16 नवंबर को आयोजित हुआ और कहाँ पे हुआ, तो सैन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया में आयोजित किया गया। जानने वाली बात क्या थी यहाँ पे, तो कैलिफोर्निया सैन फ्रांसिस्को, ठीक है, कि आयोजित ये कहाँ पर हुआ है। आगे बात कर लेते हैं इसमें महत्वपूर्ण बिंदु। तो ये एक साल में पहली बार अब इस पर बात की गई और किसने किसने करी, तो अमेरिकी राष्ट्रपति जो जियो बाइडन ने और चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने इस एक साल में अपने पहले इस वार्ता पर बात करी है और दोनों ने किस पर चर्चा करी कि जो सैन्य संचार है उसको बहाल कर देंगे, ठीक है, उस पर बहाल करने पर सहमत हुए हैं। भारत एपेक का सदस्य नहीं है, जैसे मैंने आपको बताया कि यह इसका सदस्य नहीं है, लेकिन इसने इस बार इसको ज्वाइन किया था, इसमें भाग भी लिया था, ठीक है। चलिए आ जाते हैं, अब थोड़ा सा एपेक के बारे में जान लेते हैं, फॉर्मेशन कब हुआ इसका, कितने सदस्य हैं इसमें और क्या-क्या चीज़ें महत्वपूर्ण इसमें शामिल हैं। अनौपचारिक रूप से इसका फॉर्मेशन हो गया था 1989 में, ठीक है, लेकिन औपचारिक रूप से जब यह अस्तित्व में आई, यह कार्य करने लगी, तन 1993 हम मानते हैं कि 12 अपने सदस्य देशों के साथ ये औपचारिक रूप से धरातल पर आई और इसने कार्य करना शुरुआत किया, ठीक है। मुख्यालय की यदि मैं बात करूं तो इसका मुख्यालय कहाँ पर है? सिंगापुर में है। और वर्तमान में इसके सदस्य कितने हैं? तो 21 सदस्य हैं वर्तमान में, किसमें? एपेक में। चलिए आगे देख लेते हैं अब सदस्य देश। संस्थापक देश इसमें कौन-कौन से हैं? तो संस्थापक देश में आपके जैसे मैंने बताया कि 12 संस्थापक देश को, देशों के साथ ये अस्तित्व में आया था, तो ये है इसके संस्थापक देश और ये है जो इसके साथ बाद में शामिल हुए थे। संस्थापक देश में आपका Australia, Brunei, Canada, Indonesia, Japan, Korea, Malaysia, New Zealand, साथ ही साथ फिलीपींस, सिंगापुर, थाईलैंड एंड संयुक्त राज्य अमेरिका है। बात करें यदि इसके बाद किस मतलब किसने ज्वाइन किया इसको बाद में, तो चीन, हांगकांग, चीनी Taipei, Mexico, Papua New Guinea, Chile, Peru, रूस और वियतनाम, इन्होंने बाद में इसको ज्वाइन किया है। अब आ जाते हैं थोड़ा सा भारत के बारे में देख लेते हैं और इनके लक्ष्य को भी समझते हैं और किस उद्देश्य से ये आए थे। इनका लक्ष्य है कि सतत आर्थिक विकास और समृद्धि का समर्थन करना है, सतत आर्थिक विकास को बढ़ावा देना है। आपस दे, ये जो 21 देश हैं ये आपस में मिलकर के इनसे संबंधित नीतियाँ बनाएंगे, कार्य करेंगे और सतत विकास का जो लक्ष्य है इसको प्राप्त करेंगे। इसमें और क्या क्या चीज़ें कि पर्यावरण का संरक्षण करना है, पर्यावरण को ध्यान में रखते हुए आपको कार्य करना है, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करना है, एक दूसरे के व्यापार से कौन-कौन सी चीज़ें, किससे क्या फ़ायदा हो सकता है, इन बिजनेसेस के बारे में देखना है। उद्देश्य क्या है कि मुक्त और खुला व्यापार, कि एक जो दूसरे क्षेत्र हैं उनमें मुक्त और खुला व्यापार होना चाहिए। जो उनकी जो आप देखते हो ना, इसकी इतनी एक्साइज ड्यूटी लग रही है, यहाँ से यहाँ पे लाने पर इसमें इतना टैक्स लग रहा है, तो उसमें कुछ रिलीफ दिया जाएगा इंटरनेशनल आपके व्यापार में, ठीक है। आर्थिक क्षेत्रीय आर्थिक एकीकरण होना चाहिए, आर्थिक एवं तकनीकी सहयोग मिलना चाहिए, तो एक दूसरे से जो न्यू बिल्ड तकनीकी है उनको विकसित करना है, उनका कार्य करना है, चाहे वो रक्षा के क्षेत्र में हो, चाहे वो व्यापार के क्षेत्र में हो, न्यू न्यू टेक्नोलॉजीज जो भी अगर कोई दूसरा देश उत्पन्न कर रहा है उससे उसको फ़ायदा हो रहा है तो उसको नेक्स्ट जो इसकी सदस्य कंट्री है उस तक पहुंचाना है, ठीक है। मानव सुरक्षा और अच्छा कारोबारी माहौल जो है वो उत्पन्न करना है, इस उद्देश्य के साथ इसको बनाया गया था।
महत्व इसका क्यों बढ़ जाता है? क्योंकि ये विश्व व्यापार का लगभग 50% हिस्से का प्रतिनिधित्व करते हैं ये सारे कंट्रीज मिलकर के, जितना भी हमारा वर्ल्ड ट्रेड है उसका। और साथ ही साथ जो विश्व सकल घरेलू उत्पाद है उसका यह लगभग 57% प्रतिनिधित्व कर रही है। और भारत इसका सदस्य नहीं है, भारत का इसका सदस्य बनना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पर आप महत्व देख पा रहे हो कि कितना ज़्यादा है इस एपेक का। ठीक है, एक सहकारी बहुपक्षीय आर्थिक और व्यापारी मंच के रूप में यह कार्य करता है। आगे आ जाते हैं इसमें भारत और एपेक के बारे में देखें तो भारत ने 2007 में एपेक के साथ जुड़ने के लिए अपनी इच्छा जाहिर करी थी, लेकिन तब इसको अस्वीकार कर दिया गया था और दोबारा से 2011 में भारत ने सदस्यता के लिए अप्लाई किया था, लेकिन अभी तक इसका कोई भी हल निकल करके सामने नहीं आया है और भारत इसका सदस्य अभी भी नहीं है, लेकिन वह इसको पार्टिसिपेट करता है क्योंकि यहाँ पर बात आ रही है प्रशांत महासागरीय क्षेत्र के बारे में और हमारे ट्रेड की दृष्टि से ये क्षेत्र बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाते हैं। चलिए, तो ये हिंद प्रशांत क्षेत्र जो है जहाँ पर मुक्त मुक्त व्यापार करने के लिए भारत को इससे जुड़ना आवश्यक है। खुले व्यापार के लिए, ओपन व्यापार के लिए इसका शामिल होना ज़रूरी है। इससे ये फ़ायदा होने वाला है भारत को यदि वह एपेक में शामिल हो जाता है। आर्थिक विकास भारत का इससे ज़्यादा होगा। कई रूट्स हैं जिन पर, जिनके थ्रू वह व्यापार आसानी से कर पाएगा, उसको नए पोर्ट या नए रूट बनाने की आवश्यकता नहीं होगी। ठीक है, व्यापारिक क्षमता इससे बढ़ेगी और श्रम शक्ति व क्षेत्रीय योगदान भी इससे क्या हो जाएगा, बिल्ड हो जाएगा। तो इसलिए भारत को इसके साथ जुड़ने की आवश्यकता है। भारत के लिए लाभ क्या होंगे कि वह व्यापारी जो बातचीत होती है, जो आपका ट्रेड से संबंधित एक दूसरी कंट्रीज के साथ जो संबंध होते हैं वो इससे अच्छे हो जाएंगे, वो इस पर खुल करके बातचीत कर पाएगा। वैश्विक अर्थव्यवस्था के साथ इसका एकीकरण हो जाएगा। जैसे मैंने बताया कि वर्ल्ड इकोनॉमी का 50% पोर्शन ये 21 देश मिल करके लीड कर रहे हैं, तो इसमें भारत भी शामिल हो जाएगा और इससे भारत की इकोनॉमी को बहुत ही ज़्यादा फायदा मिलने वाला है। ठीक है, विकास को इससे बढ़ावा मिलेगा और आर्थिक सुधार इससे शामिल होंगे। जैसे मैंने बताया कि नई नई टेक्नोलॉजीज, उद्देश्य क्या है एपेक का कि जो नई टेक्नोलॉजीज होंगी उनको एक दूसरे के साथ साझा करना है, तो भारत को भी उन नई टेक्नोलॉजीज को यूज़ करने का अवसर मिलेगा। ठीक है, जो व्यापार की दरें हैं वो रियायती हो जाएंगी। भारत किसी अदर कंट्रीज़ के लिए जो टैक्स है उसको शायद कम करेगा, ड्यूटीज़ जो है उनको कम करेगा, तो भारत के लिए जो अदर कंट्री है वो भी तो उनके टैक्स और ड्यूटीज़ को कम करेगी। तो इसी प्रकार से भारत को आर्थिक सहयोग और व्यापारिक सहयोग इससे बहुत ही ज़्यादा मिलने वाला है। और व्यापार की दृष्टि से जो हिंद प्रशांत महासागर का क्षेत्र हो जाता है वो भारत के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, तो ये तो चीज़ें थी इससे संबंधित। चलिए अंत में जैसे कि डेली मैं आप सभी के लिए एक प्रश्न लेकर के आती हूँ, तो आज प्रश्न क्या है चलिए देख लेते हैं। तो हाल ही में बंगाल की खाड़ी में आया चक्रवात मिधिली का नामकरण किस देश के द्वारा किया गया है?
मालदीव, भारत, बांग्लादेश और भूटान। जैसे मैंने बताया कि फॉर्मेशन कैसे होता है साइक्लोन का, क्या क्या चीज़ इसमें शामिल है। तो जो सेंटर एरिया होता है जो शांत रहता है उसको क्या बोलते हैं साइक्लोन का, इसका भी मुझे आप कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें and thank you so much.